नमस्कार, स्वागत है आपका Meenakshi's Kitchen में। आज मैं शेयर कर रही हूँ लहसुन और टमाटर की चटनी की recipe. इसे आप चाहें तो किसी भी साउथ इंडियन डिश के साथ या फिर नॉर्थ इंडियन डिश के साथ भी सर्व कर सकते हैं। इसको बनाने के लिए पैन में मैंने डाल दिया थोड़ा सा ऑयल। अब मैंने इसमें डाल दी थोड़ी सी हींग। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच उड़द दाल। इसको हल्का हल्का हम भून लेंगे। कुछ देर भूनने के बाद मैं इसमें ऐड कर दूंगी एक बड़े साइज का प्याज। प्याज को मैंने इस तरीके से रफली चॉप कर लिया है। प्याज को हम हल्का हल्का भून लेंगे, ब्राउन नहीं करना है प्याज को बिल्कुल भी, हमें बस हल्का हल्का इसे हमें भूनना है। हल्का सा भूनने के बाद मैंने इसमें ऐड कर दी लहसुन की कलियां। करीबन छः से सात लहसुन की कलियां मैंने इसमें ऐड कर दी और साबुत ही इस तरीके से मैंने छील कर इसमें ऐड कर दी। इसको भी हल्का हल्का मैंने भून लिया। तो ये देखिए दोनों को मैंने बिल्कुल हल्का सा भूना है, कलर बिल्कुल भी इसमें नहीं आया है। अब इसमें ऐड कर देंगे सूखी साबुत लाल मिर्चें। तो मैंने यहाँ पर पांच सूखी साबुत लाल मिर्चें ऐड कर दी हैं। जितना तीखा आपको पसंद है उसके अकॉर्डिंग ही इसमें आप मिर्चें ऐड कर दें। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी टमाटर। तो मैंने इसमें पांच टमाटर ऐड कर दिए हैं। टमाटर को भी मैंने रफली चॉप कर लिया है। इसको भी भून लेंगे साथ में ही हल्का सा। कुछ देर भूनने के बाद इसमें ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अगर आपको तीखा कम पसंद है तो इसमें आप चाहें तो कश्मीरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, वो कम तीखी होती है। अच्छा सा कलर भी उसमें से आ जाता है। चाहे तो अगर आपके पास ये वाली मिर्च है तो उसमें से आप सीड्स निकालें तब वो कम तीखी हो जाएंगी। अब इसे हम ढक्कन लगाकर पकाएंगे स्लो हीट पे करीबन पाँच से दस मिनट के लिए। तो ये देखिए दस मिनट बाद मैं इसको चेक कर रही हूँ। टमाटर को दबाकर देखेंगे कि टमाटर हमारे गले हैं कि नहीं। तो टमाटर हमारे अच्छे से गल गए हैं, एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। अब मैं गैस को बंद कर दूंगी और इसे मैं ठंडा होने के लिए छोड़ दूंगी। ठंडा होने के बाद इसे हम डालेंगे ग्राइंडर के जार में और इसको हम पीस लेंगे। तो ये देखिए सारी चीज़ें ठंडी हो गई है अच्छे से। अब मैं इसे डाल दूंगी ग्राइंडर के जार में और इसे मैं पीस लूंगी। इसको मैं हल्का दरदरा ही पीसने वाली हूँ। चाहे तो इसको आप बिल्कुल फाइनली भी ग्राइंड कर सकते हैं। तो सारा ही मिक्सचर मैंने इस तरीके से ग्राइंडर के जार में डाल दिया। अब इसको हम पीस लेंगे। तो ये चटनी हमारी तैयार हो गई है। इसको मैं निकाल लेती हूँ एक बोल में। इस चटनी को आप चाहे तो फ्रिज में स्टोर करके एक हफ्ते तक खा सकते हैं, जल्दी से ये खराब भी नहीं होती है। जैसे कि इसको बनाते समय हमने पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं किया तो ये जल्दी से खराब भी नहीं होगी। अब लास्ट में मैं लगाऊंगी इसके ऊपर एक तड़का। तो तड़का पैन में मैं डाल दूंगी थोड़ा सा ऑयल। अब मैं इसमें डाल दूंगी थोड़ी सी मस्टर्ड सीड्स। तो मैंने इसमें डाल दी आधा चम्मच मोटी सरसों। इसको हल्का हल्का हम भून लेंगे और इसको हम क्रैकल होने देंगे। जब इस तरीके से ये पॉप होने लगे तब हम गैस को बंद कर देंगे। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी थोड़ी सी करी लीव्स। गैस को बंद करके इसमें आप करी लीव्स ऐड कर देने तो वो उड़ जाती हैं। अब इस तड़के को हम डाल देंगे चटनी के ऊपर और ये चटनी हमारी तैयार हो गई। मिक्स कर लेंगे इसको। आपको इसकी recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो तैयार है हमारी लहसुन टमाटर की चटनी। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।